हेलो दोस्तों, आप सभी को बात करेंगे यहाँ पर deepak nitrite के बारे में। दोस्तों, इस कंपनी में किस तरीके से परफॉर्मेंस रखना चाहिए और क्या यहाँ पर खास इस कंपनी में होने वाला है, उससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। काफ़ी बड़े अपडेट इस कंपनी में आ रहे हैं, वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। देखिए, काफ़ी लोग यहाँ पर जब स्टॉक में तेज़ी आती है तब बात करते हैं, बट मैं गिरावट में इसलिए बार-बार बात करता हूँ दोस्तों किसी भी कंपनी के बारे में, क्योंकि यहाँ पर गिरावट हमें बहुत कुछ सिखाती है। देखिए, गिरावट से सीखने को ऐसा मिलता है, पैसे कैसे कमाने चाहिए, कब अपॉर्चुनिटी है, और गिरावट ये भी बताती है कि हमें किस कंपनी में और कब यहाँ पर निवेश करना चाहिए। तो वही चीज़ें यहाँ पर हम सीखेंगे deepak nitrite के अंदर। और इसमें यहाँ पर काफ़ी निवेशक के कमेंट भी थे कि सर इसमें हम एग्जिट करें क्या, बहुत बड़ा करेक्शन आगे देखने को मिल सकता है क्या, तो ज़रूर यहाँ पर आप अंडरस्टैंडिंग कर लेना। बहुत ही रियलिटी वाली बात करेंगे दोस्तों, क्योंकि आपको ये सभी डिटेल पता होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप जैसे देखेंगे तो deepak nitrite में अभी फ़िलहाल आज भी हमें डेढ़ परसेंट का करेक्शन देखने को मिला है और शार्प यहाँ पर ये स्टॉक आपको बता दो दो हज़ार रुपये के लेवल पर चल रहा है। पिछले पाँच दिन की बात करें, यहाँ पर हम महीने की बात करें तो पूरी तरीके से डाउन ट्रेंड और यहाँ पर जो हमें कंटिन्यू देखने को मिला है उसके पीछे रीज़न भी काफ़ी ज़्यादा है। देखिए, ऐसे नहीं कि कंपनी के रिजल्ट बहुत ही ख़राब आ गए, कंपनी बहुत ही बर्बाद यहाँ पर परफॉर्मेंस कर रही है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये बात मैं आपको पहले भी रिपीट कर चुका हूँ और आज भी यहाँ पर रिमेंबर कराना चाहूँगा, क्योंकि देखिए कंपनी के रिजल्ट बहुत ही ख़राब आते हैं ना, तो ये कंपनी आपको पाँच पाँच परसेंट के लोअर सर्किट भी लगाते हुए नजर आ सकती थी, बट ऐसा नहीं हुआ ना, क्योंकि सबको पता है आज ना कल ये कंपनी पैसा कमा कर ही देगी और इसमें कोई भी शक नहीं। लोग यहाँ पर खाली इंतज़ार ही कर रहे हैं ये कब गिरेगा और हम इसे कब खरीदे। और जो मैं आपको बताना चाहता था, जो लोग यहाँ पर फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए ये बीस परसेंट से भी ज़्यादा अभी यहाँ पर आपके लिए करेक्शन में अवेलेबल है। जैसे कि इसका जो फिफ्टी हाई देखिए, जो यहाँ पर सत्तर, सॉरी आपको कहूँगा तीन हज़ार रुपये का यहाँ पर लेवल है, तीन हज़ार के ऊपर का, तो वहाँ से अब तक देखिए तो तीस परसेंट है। बोल तो अभी यहाँ पर पूरी तरीके से करेक्शन अच्छा है आपके लिए और ये आपके लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी लेकर आया ही है। अभी ये बात हो गई स्टॉक के प्राइस के बारे में, परफॉर्मेंस के बारे में। अब मैं बताना चाहूँगा देखिए शेयर होल्डिंग के बारे में। अब तक आपने ये एक बात सुनी है कि शेयर होल्डिंग में बहुत सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है और मैं आपको बता दूं कि कंपनी में कौन से निवेशक है वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए L I C life insurance corporation, उन्होंने यहाँ पर तीन पॉइंट सिक्स फोर परसेंट का स्टेक इसमें खरीदा। मुझे बताना है एल आई सी के पास पैसे ज़्यादा हो गए क्या? बिल्कुल नहीं, उनको पता है इस कंपनी में वैल्यू है और इसलिए उन्होंने दाव लगाया। देखिए, और उसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया कि कंपनी में खुद जो प्रमोटर खरीदारी करते हैं उनके साथ साथ देखिए और यहाँ पर तीन ऐसे investors खरीदारी करते हैं। इसमें आपको नजर आएगा एल आई सी तरफ से भी यहाँ पर जो इंश्योरेंस कंपनीज है अलग-अलग उनके तरफ से और एल आई सी की तरफ से अच्छा खासा इसमें माल उठाया जा रहा है।
और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ये जो ग्रीन निशान में है ये सभी निवेशक अपने यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं। इसमें नॉन इंस्टीट्यूशनल investor है, डीआईएस है और इंश्योरेंस जो कंपनीज है वो भी, और खुद प्रमोटर भी। देखिए मैं आपको कहता हूँ कि बाकी लोग खरीदे ना खरीदे, बट कंपनी के प्रमोटर खरीदते तो कोई ना कोई बात है, इसका यहाँ में अंदाज़ा आना ही चाहिए। देखिए और कंपनी में जो ग्रोथ और जो यहाँ पर चीज़ें हैं उसका भी यहाँ पर काफ़ी कुछ बेनिफिट मिल सकता है। जैसे कि देखिए बोनस बाकी है, स्प्लिट बाकी है और यहाँ पर एक कंपनी में होते हुए हमें नज़र ज़रूर आएगा भी। तो इसलिए आप यहाँ पर ऐसे चीज़ों का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आप इसके लिए आप अपनी मेंटल और यहाँ पर पूरी तरीके से फाइनेंशियल यहाँ पर प्रिपरेशन रखना, क्योंकि अपॉर्चुनिटी जब मिलती है तब समय हमारे पास नहीं होता है, उसके लिए पहले से तैयारी करना पड़ती है। अभी यहाँ पर आज भी देख सकते हैं इसमें लोगों ने खरीदारी की नहीं, ऐसा नहीं है। आज भी एक लाख, अ, यहाँ पर अस्सी हज़ार के करीब क्वांटिटी खरीदी गई है। और यहाँ पर हमने देखा भी किसने डिविडेंड भी दिया, रिजल्ट भी काफ़ी अच्छे दिखा है, तो कोई शक की बात यहाँ पर नहीं दिखाई देती कंपनी के बारे में हम नाम रखे बोलकर कंपनी को। यहाँ पर आप देखिए deepak nitrite के तेईस सौ के टारगेट आए, ये सात तारीख का न्यूज़ है, पूरा डिटेल देख सकते हैं। और यही चीज़ें देखिए लगातार हमें शो कर रही है कि इसमें निवेश करना सही है। और जैसे मैंने आपको कहा कि पिछले यहाँ पर तीस परसेंट से यहाँ पर आप देखेंगे तो डाउन ट्रेंड रहने वाला शेयर में खरीदारी करनी चाहिए तो उसका बाइंग की रेटिंग दी गई है तीन हज़ार प्लस के टारगेट दिए गए, कितने तीन हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये के टारगेट। और इसमें यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू रहना चाहिए। और ये सबसे बड़ी बात है देखिए कि आप में पेशन है तो आप इससे अच्छे रिटर्न जनरेट कर पाएंगे और नहीं तो आप यहाँ पर रिटर्न कमा नहीं पाएंगे। I hope, मुझे लगता है दोस्तों कि आप डिटेल समझ चुके। Thank you so much.